बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण था। ये सूर्य ग्रहण आपके जीवन पर एक महीने तक असर डालेगा। शास्त्रों के अनुसार सूर्य ग्रहण एक महीने तक असर डालता है। 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण पड़ने वाला है, तो हम जानेंगे सूर्य ग्रहण से चंद्र ग्रहण तक कैसा रहेगा अलग-अलग राशियों पर ग्रह गोचर का प्रभाव। उसी आधार पर आपका राशि चक्र तैयार किया गया है। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 30 अक्टूबर 2022 दिन रविवार, कार्तिक मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, षष्ठी तिथि रहेगी तीन बजकर सत्ताईस मिनट इकतीस अक्टूबर तक। मूल नक्षत्र रहेगा सात बजकर छब्बीस मिनट तक, फिर पूर्व आषाढ़ नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा धनु राशि में गोचर कर रहे हैं और भगवान सूर्य तुला राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। राहु काल का समय होगा शाम को चार बजकर चौदह मिनट से पाँच बजकर अड़तीस मिनट तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा। चलिए शुरू करते हैं राशि चक्र। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों के काम में आ रही बाधाएं दूर होंगी, यात्रा से लाभ होगा, मन की चिंता दूर होगी, बातचीत में अहंकार ना दिखाएं। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। वृष राशि, विदेश से संबंधित काम बनेंगे, प्रॉपर्टी खरीदने का योग बन रहा है, आपका सम्मान और बढ़ेगा, दुश्मन शांत रहेंगे। शुभ रंग गेरुआ। उपाय, किसी गरीब को आटा दान करें। मिथुन राशि, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा, आपकी कार्यक्षमता बढ़ेगी, भावनाओं में बहकर कोई भी काम करने से बचना होगा। धन से जुड़े मामले में धोखा मिल सकता है, सावधान रहें। शुभ रंग नारंगी। उपाय, किसी गरीब को गुड़ का दान करें। कर्क राशि, मित्रों की मदद से काम बनेंगे, परिवार में सुख बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस आपका अच्छा रहेगा, धन प्राप्ति के योग आपके लिए बन रहे हैं। शुभ रंग सफेद। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं।
सिंह राशि, परिवार के साथ वक्त बीतेगा। धन लाभ का योग बन रहा है। आवेश में आकर कोई भी बात कहने से बचें। प्रेम संबंधों में गहराई और बढ़ेगी। शुभ रंग लाल। उपाय, पक्षियों को जल, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। कन्या राशि, धन कमाने के लिए योजना बनाकर काम करना होगा। शत्रु शांत रहेंगे। अपने व्यवहार में विनम्रता रखना होगा। परिवार वाला वालों की सलाह से आप काम करेंगे तो फायदा होगा। शुभ रंग हरा। उपाय, किसी गरीब को पीले फल दान करें। तुला राशि, किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात होगी। परिवार से सहयोग मिलेगा। प्रियजनों के साथ कुछ अनबन हो सकती है। किसी काम में ज़्यादा उतावलापन ना दिखाएं। शुभ रंग सफ़ेद। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। वृश्चिक राशि, उन्नति के रास्ते बनेंगे। अपने ज्ञान और हुनर को बढ़ाने का समय है। जल्दबाजी में निवेश ना करें। रिश्तेदारों के सहयोग से बिजनेस ना करें। शुभ रंग लाल। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। धनु राशि, समाज में आपका सम्मान बढ़ेगा। भाग्य का साथ मिलेगा। यात्रा से फायदा होगा। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बढ़ेगी। शुभ रंग पीला। उपाय, किसी गरीब को चावल दान करें। मकर राशि, परिवार वालों से सहयोग प्राप्त होगा। मन में नेगेटिव विचार ना बढ़ने दें। जो काम आप कर रहे हैं पूरे मन से करना होगा। मन को भटकने से रोकना होगा। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। कुंभ राशि, आज कोई बड़ा सौदा करने से बचें। धन की प्राप्ति होगी। अपनी बात पर अड़े ना रहें। लोगों के सुझाव मानने से लाभ होगा। शुभ रंग बादामी। उपाय, किसी गरीब को पीले फल दान करें। मीन राशि, अपने समय का पूरा उपयोग करना होगा। जीवन में सुख सुविधाएं बढ़ेंगी। आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी। शत्रुओं को लेकर लापरवाह ना हो। शुभ रंग केसरिया। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।